वैसे तो ओलम्पिक में भाग लेने हर देश के स्टैकडों खिलाडी जाते हैं लेकिन नाम सिर्फ उन खिलाडीों के रह जाते हैं जो तीनों में से कोई ना कोई मेडल अपने नाम करलाते हैं या तो वो ब्रॉंज अपने नाम करें या सिल्वर या गोल्ड लेकिन क्या आपक को पता है कि तेज जुलाई से लेकर आठ अगस्तक ओलंपिक खेलों का यह महा कुम्ब चलना है जिसमें भारत की तरफ से 127 एथरीट्स ने भाग लिया है जो कि अब तक की सबसे जादा संख्या है यह आई ओए यानि कि इंडियन ओलंपिक कि गोल्ड मेडल सिल्वर मेडल और ब्राउंज मेडल में कितनी नामी राशी होती है तो यह आई ओए ने डिशाइड किया है कि जो भी खिलाडी जिसने ओलंपिक में पार्टिशिपेट किया है वो अगर गोल्ड मेडल जीत कर लाता है तो 75 लाख रुपीज उसे इनामी राश मिलेगी जो कि कंफर्म्ड है सिल्वर मेडल लाता है तो 40 लैक्स और ब्राउंज मेडल लाता है तो 25 लैक्स इसके अलावा जो भी फेडरेशन्स होते हैं वो अलग से उनको मिलता है उसमें खिलाडी का को हिश्या नहीं होता है खिलाडियों को डेली पॉकेट अलाउंस के त इसके अलावा जब एथलीट गोल्ड सिल्वर या ब्राउंज जीत कर लाता है तो उनकी सरकारे उनको इनाम के तौर पर कुछ देती हैं उनको किसी का ब्राण नंबेश्टर बना दिया जाता है या फिर उन्हें कुछ एडवर्टाइजमेंट मिलते हैं कि स्पॉंसर सिप मि इत्यास में हमेशा के लिए साड़क श्रम्यांकित हो जाता है मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में जैन